बात करते हैं उत्तर प्रदेश की एटा की, जहां राष्ट्रीय राजमार्ग 34 जीटी रोड पर सिंथरी गांव के समीप दो रोडवेज बसों में भयानक भिड़ंत हो गई। खड़ी बस में दूसरी बस ने पीछे से टक्कर मार दी, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई, तो वहीं दर्जन भर से अधिक लोग घायल हुए हैं। घायलों को तुरंत MEDICAL COLLEGE में भर्ती कराया गया, जहां कई लोगों की हालत गंभीर देखते हुए हार्ट सेंटर के लिए रेफर किया गया है। आपको बता दें कि घायलों का हालचाल लेने एसएसपी, एएसपी, एडीएम प्रशासन, एसडीएम सदर, सीएमएस, तहसीलदार सदर, सीओ सदर और सीओ सकीट मौके पर पहुंचे और MEDICAL COLLEGE में मरीजों का हालचाल जाना। वहीं व्यापार मंडल के नगर अध्यक्ष अतुल राठी भी MEDICAL COLLEGE पहुंचे और घायलों का हालचाल लिया। एसएसपी ने बताया कि सिकंदराबाद और कन्नौज डिपो की बसें थी जो आपस में भिड़ गई, जिसके कारण ये भयानक हादसा हो गया है। आपको बता दें कि जनपद के मलावन थाना क्षेत्र के अंतर्गत हाईवे 34 पर सिंथरी गांव में ये दुर्घटना हुई है, जिसमें कई लोग घायल हो गए हैं, जिनमें से एक व्यक्ति अपनी जान भी गंवा चुका है। VIRAT 24 NEWS के लिए एटा से दीपक दीक्षित की रिपोर्ट।
आज रात्रि लगभग 10 बजे थाना मलावन क्षेत्रांतर्गत चौकी सैथरी के पास में नेशनल हाईवे पर कन्नौज डिपो की बस ने सिकंदराबाद डिपो की बस में पीछे से टक्कर मारी है, जिसके फलस्वरूप एक पैसेंजर की मृत्यु हो गई है और 11 सवारियां उसमें घायल हैं। 2 की हालत चिंताजनक बताई जा रही है। कुल 6 घायलों को आगरा के लिए रेफ़र कर दिया गया है। शेष जिला अस्पताल में इलाजरत हैं, जो खतरे से बाहर बताए जा रहे हैं। पुलिस के द्वारा एम्बुलेंस की व्यवस्था करा के घायलों का बेहतर से बेहतर इलाज कराने की व्यवस्था की जा रही है और आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
कुल मिलाकर एक की डेथ हुई है, 11 घायल हैं।
अभी तक की जो जानकारी है, जो हॉस्पिटल से हमने जानकारी की, मौके से जानकारी की, उसके मुताबिक एक की मृत्यु और 11 सवारी घायल बताए जा रहे हैं।
क्या रहा इसका घटना का?
घटना का कारण अभी जो प्रारंभिक छानबीन पर प्रकाश में आया है, सिकंदराबाद की बस में कोई तकनीकी डिफेक्ट आने के कारण बस को रोड पर खड़ा कर लिया और कन्नौज डिपो की बस तेज़ स्पीड से पीछे से आ रही थी, जिसके ड्राइवर ने अपना संतुलन खोते हुए सिकंदराबाद डिपो की बस में पीछे से टक्कर मारी। जो सवारी घायल हैं उनके द्वारा पूछताछ पर यह बात बताई गई है।
मैं भोगांव से आ रहे थे, जो खड़ी बस थी उसमें था।
हाँ, फिर क्या हुआ अचानक?
पीछे वाली बस आई, अचानक खड़ी बस में ठोक दी।
अच्छा, कुछ आइडिया है कितने लोग घायल हुए हैं या कोई कैजुअलिटी हुई है? कोई
लगभग अब कंफर्म तो नहीं पता है, लेकिन लगभग 15-15, 20-20 लोग तो इसमें कुछ बहुत ज़्यादा लोग हैं और खड़ी बस में कुछ कम।
घायल हुए हैं? कोई कैजुअलिटी भी है क्या आपके?
हाँ हाँ।
कैजुअलिटी है।